आदरणीय अनुराग जी वैसे दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन <laughs> आदरणीय विनोद जी, अजय जी और हमारे तमाम पुराने दोस्त और साथी, मेरा जो विषय है हिंदी पत्रकारिता और उसका बदलता स्वरूप, तो मेरा थोड़ा सा मिक्स हो गया था। मैंने करियर शुरू किया अंग्रेजी से, फिर कुछ साल हिंदी में काम किया, फिर अंग्रेजी में काम किया, फिर टीवी में काम किया, फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में काम किया, डिजिटल और ये सब। तो इस तरह से करीब 35-36 साल का जो मेरा जर्नलिज्म का करियर रहा है, उसमें आप कह सकते हैं कि थोड़ा-थोड़ा सभी मीडियम में काम करने का मुझे मौका मिला है। हिंदी पत्रकारिता हो या पत्रकारिता हो, जो क्रेडिबिलिटी का संकट है वो लगभग सभी भाषाई पत्रकारिता में है। और एक दौर था कि माना जाता था कि अंग्रेजी पत्रकारिता की क्रेडिबिलिटी ज़्यादा है, उसके बाद बांग्ला, तमिल, तेलुगु, इस तरह के जो बाकी लैंग्वेज जर्नलिज्म थे उसकी क्रेडिबिलिटी हिंदी से बेटर मानी जाती थी जब हम लोग हिंदी में पत्रकारिता करते थे। और कहा जाता था कि अगर एग्रेशन देखना है तो आप बांग्ला जर्नलिज्म में देखिए, मराठी में देखिए, तमिल में देखिए, तेलुगु में देखिए। वो धीरे-धीरे बदला। मैं यहाँ पर कुछ जो मेरे पुराने अनुभव रहे हैं और जो जब मैं जर्नलिज्म में आया तो मेरे एडिटर हुआ करते थे, एक एंग्लो इंडियन थे, उनके द्वारा जो जानकारी मिली एज ए बिगिनर, उसको मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूँ। और उसके बाद मैं ये बताने की कोशिश करूँगा कि जो ये क्रेडिबिलिटी का संकट है या उसके लिए कौन लोग जिम्मेदार हैं मेरी नज़र में। जब मैं आया 35-36 साल पहले पत्रकारिता में, तो उस समय पत्रकारिता का जो स्वरूप था जर्नलिस्ट और प्रबंधन के बीच में, उसमें सरकार और जर्नलिस्ट के बीच में प्रबंधन कभी डायरेक्ट नहीं आता था और पत्रकार और सरकार के बीच में प्रबंधन बैकडोर से काम करता था। इसलिए शायद बड़े-बड़े संपादक रखे जाते थे जो कि जिनकी बड़े बहुत ज़्यादा क्रेडिबिलिटी होती थी, जिनका बहुत ज़्यादा बौद्धिक स्तर होता था, जो अपने क्षेत्र के माने पारंगत माने जाते थे। और जो मैनेजमेंट उनकी प्रोफाइल, उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी पर्सनालिटी को आगे करके अपने तमाम उस तरह के भी काम वो करवाते थे उनसे, जो काम की जर्नलिज्म से हट के होता था।
लेकिन जैसा कि अभी जगदीश जी बता रहे थे कि कोई भी बिजनेस करने के लिए करेंसी ज़रूरी है, तो उस समय भी अखबार चलाने के लिए रुपये की ज़रूरत थी और रुपया डायरेक्ट जर्नलिज्म से नहीं आ सकता था, तो तमाम जो अखबारों के मालिक होते थे उनके और भी कई तरह के कारोबार होते थे, तो उन कारोबारों की मदद बैकडोर से वो जर्नलिज्म का सहारा लेके लिया करते थे सरकारों से और अलग-अलग प्रतिष्ठानों से। जब मैं करियर शुरू किया तो हमारे जो एडिटर थे एंग्लो इंडियन, उन्होंने उस समय के तीन चार बड़े लोगों का नाम गिनाया जिनके बारे में हम लोग पढ़ा करते थे कि बहुत ही इंटीग्रिटी वाले, बहुत ही ऑनेस्ट जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने जर्नलिज्म में बड़ा अच्छा काम किया है। आप सबने नाम सुना होगा, पायनियर अखबार अपने ज़माने का बड़ा ही क्रेडिबल अखबार माना जाता था, लखनऊ से छपता था। उसके उस ज़माने के जो एडिटर थे उनको पहली बार सरकार ने विधान परिषद में नॉमिनेट किया। उस समय पायनियर के जो मालिक थे, नाम लेना उचित नहीं है, कानपुर के एक बड़े व्यवसायी थे, उनकी ढेर सारी मिलें थीं और जो संपादक थे उनकी जर्नलिस्टिक इंटीग्रिटी और उनकी जो कॉम्पिटेंस है उस पर आप सवाल नहीं उठा सकते। तो जब मैंने उनसे कहा कि फिर उनको एमएलसी बनने की क्या ज़रूरत पड़ी, वो तो इतने बड़े पत्रकार थे, इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन के एडिटर थे, इतना क्रेडिबल न्यूज़पेपर था, तो फिर उनको एमएलसी बनने की ज़रूरत क्या पड़ी? नमस्कार, नमस्ते संतोष जी, स्वागत है। तो उनका ये कहना था कि मैनेजमेंट की इच्छा थी कि वो अगर एमएलसी बन जाते हैं तो तमाम तरह के जो मैनेजमेंट का काम है वो आसान हो जाएगा, सरकार से और मैनेजमेंट के बीच में एक ब्रिज का काम करेंगे। और उस समय उत्तर प्रदेश में हेमवती नंदन बहुगुणा जी चीफ मिनिस्टर थे, कांग्रेस की सरकार थी। ठीक इसी तरह से उत्तर प्रदेश के ब्यूरो चीफ हुआ करते थे एक सज्जन हिंदुस्तान टाइम के, उनको राज्यसभा का मेंबर नॉमिनेट कर दिया गया। एक दूसरे अखबार के वो ब्यूरो चीफ हुआ करते थे यूपी के।
तो वो भी उसके पीछे भी मोटिव यही था। मेरा ये दो उदाहरण देने का मकसद ये था कि शुरुआती दौर में भी सरकार और पत्रकार और पत्रकारिता के बीच में जो बड़े पत्रकार होते थे, जिनको संपादक, सीईओ, मैनेजिंग एडिटर बनाया जाता था, वे ब्रिज का काम करते थे। लेकिन उनको पता रहता था कि किस सीमा तक पत्रकारिता से कंप्रोमाइज करना है और किस सीमा के बाद कंप्रोमाइज नहीं करना है। और उस समय का जो प्रबंध तंत्र होता था, वह प्रबंध तंत्र भी अपनी लक्ष्मण रेखा पार नहीं करता था। अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम आ गई जिसका कि मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है सरकार से, तो फाइनली उस समय का मैनेजमेंट अपने एडिटोरियल टीम के साथ खड़ा होता था, अपने एडिटर के साथ खड़ा होता था, उस सरकार के सामने घुटने नहीं टेकता था। अभी प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हुई? प्रॉब्लम शुरू हुई जब एडिटर नाम की संस्था को धीरे धीरे खत्म किया गया और मैनेजमेंट को लगा कि जैसे बाकी प्रोडक्ट हैं वैसे न्यूज़पेपर और मीडिया भी एक प्रोडक्ट है। और जब उसको एक प्रोडक्ट की तरह ट्रीट किया जाने लगा तो जो बड़े बड़े संपादक, पत्रकार, पढ़े लिखे लोग थे, उनको धीरे धीरे संपादक के पदों से हटाया जाने लगा, क्योंकि वे एक लिमिट से ज़्यादा कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं थे अपने जर्नलिस्टिक वैल्यूज के साथ। तो शुरू में तो बहुत अच्छा लगा कि मैनेजमेंट डायरेक्ट सरकार से इंटरेक्ट करने लगा, कोऑर्डिनेट करने लगा और बहुत सारी चीज़ें सीधे उसको लगता था कि बड़ा आसान हो गया, हमारी एक्सेसिबिलिटी हो गई सीधे चीफ मिनिस्टर ऑफिस में और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में और इस्टेब्लिशमेंट में। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ शुरू हुई? प्रॉब्लम शुरू हुई कि जब सरकार की डिमांड बढ़ती गई और मैनेजमेंट की भी एक सीमा थी उसको पूरा करने की, और जब उसको पूरा करने में धीरे धीरे वो इनेबिलिटी दिखाने लगे तो उनके खिलाफ फिर बाकी एजेंसियों का इस्तेमाल होने लगा। तो जो एक साक ऑब्जर्वर का काम संपादक या एडिटोरियल टीम करती थी एक लंबे समय तक सत्ता प्रतिष्ठान और जर्नलिज्म के बीच में, जब आपने उस बीच के उसको हटा दिया तो आप सीधे फायरिंग रेंज में आ गए। और जब फायरिंग रेंज में आ गए तो आपके सामने या तो जमीन पर लेटने का विकल्प है, या नहीं तो आप अपना बिजनेस बंद करिए, बीच का कोई रास्ता नहीं। मैं ये दो तीन उदाहरण इसलिए देके अपनी बात आगे बढ़ाना चाहता था कि विश्वसनीयता या क्रेडिबिलिटी अगर ख़त्म हुई है तो उसके लिए काफ़ी हद तक मैनेजमेंट जिम्मेदार है। और आज मैनेजमेंट से आप सीक्रेट वोटिंग करा लीजिए, मैं नाम नहीं, उस टर्मिनोलॉजी के यूज नहीं करता हूँ जो टर्मिनोलॉजी आजकल यूज हो रही है। या सिमरन जी ने भी कहा कि आप किस पार्टी से हैं, ये पूछा जाता है पत्रकारों से। लेकिन आप उनके दिल पर हाथ रख के पूछिए कि क्या आप खुश हैं मौजूदा व्यवस्था से, तो जो लोग सत्ता के करीब दिखाई दे रहे हैं वो ज्यादा आहत और परेशान हैं उन लोगों की तुलना में जो लोग की बेरोजगार सड़कों पर दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि वो जो रोज की डिमांड है, रोज का दबाव है, वो पूरा करना किसी के लिए संभव नहीं है। और जो सत्ता में होता है उसके लिए राइट रॉन्ग कुछ भी नहीं होता है, उसको तो अपना एजेंडा आगे बढ़ाना है। आप जब तक उसके एजेंडा को फॉलो करेंगे वो आपको पैटर्नाइज करेगा, जब आप नहीं करेंगे आपके पीछे बाकी एजेंसियां लगा देगा। तो पहली बात तो यही कि आज अगर मीडिया की क्रेडिबिलिटी गिरी है तो उसके लिए पत्रकार तो जिम्मेदार हैं, लेकिन उससे ज़्यादा जिम्मेदार अखबारों के मालिक हैं, चैनलों के मालिक हैं या उन व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के मालिक हैं जो लोग कि उस आकर्षण में आगे बढ़ गए और बीच का जो एक इंस्टीट्यूशन था एडिटर का या एडिटोरियल टीम का, उसको उन्होंने कमज़ोर किया, ख़त्म किया। दूसरा मेरा, मैं एक और उदाहरण दूंगा। आदरणीय संतोष जी मेंबर पार्लियामेंट भी रहे हैं और देश के जाने माने सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हम लोगों के आदर्श रहे हैं और जेपी मूवमेंट के निकले हुए हैं। ये उस तरह के पत्रकार नहीं है कि खाली स्टूडियो में बैठ के क्रांति करते हैं, इन्होंने ज़मीन पर संघर्ष किया है और सचमुच आपातकाल के विरोध में ये जेल में भी रहे। आदरणीय चंद्रशेखर जी का एक स्पीच मुझे याद आ रहा है, लोकसभा में एक बार डिबेट चल रहा था बोफोर्स केस को लेके और उसके बाद बिहार में चारा घोटाला हुआ था। तो उस समय के जो अपोजिशन में पार्टियां थीं वे लगातार सरकार को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश कर रही थीं और उनका कहना था कि पूरा का पूरा पॉलिटिकल सिस्टम ही करप्ट हो गया है और सारे इंस्टीट्यूशन भी उसमें शामिल हैं। उस समय भी तमाम केंद्रीय जांच एजेंसियों को रूलिंग पार्टी की एजेंसी के रूप में जोड़ के देखा जाता था, जैसे आज देखा जा रहा। चंद्रशेखर जी उठे, वो जब बोल रहे थे, काफ़ी लंबा भाषण है उनका, यूट्यूब पर भी आप सब भी देख सकते हैं। उसमें एक सेंटेंस जो मुझे याद है, चंद्रशेखर जी ने कहा कि अभी तो आप लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग चरित्र हनन कर रहे हैं और पूरी पॉलिटिकल जमात की इंटीग्रिटी और क्रेडिबिलिटी पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, लेकिन यह मत भूलिए कि जिस दिन इस पॉलिटिकल जमात या इस पॉलिटिकल सिस्टम की क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाएगी आवाम की नज़र में, देश की नज़र में, तो उस दिन लोकतंत्र भी नहीं बचेगा। तब आप ही रोते नजर आएंगे कि लोकतंत्र खत्म हो रहा है और डिक्टेटरशिप आ रही है। तो आप पॉलिटिकल विरोध करिए, लेकिन ये ध्यान रखिए कि विरोध की करने के होड़ में इस सीमा को मत पार कर जाइए कि पूरी की पूरी पॉलिटिकल सिस्टम की क्रेडिबिलिटी और इंटीग्रिटी पर को ही आप ख़त्म कर दीजिए। आज वही स्थिति जर्नलिज्म की हो गई है। हम लोग जब आए थे जर्नलिज्म में, तब आदरणीय संतोष जी जब थे जर्नलिज्म में, तब हम लोगों को ये सिखाया जाता था कि आपस की भी आलोचना करना हो तो एक मर्यादा में रह के करिए, पर्सनल होके मत करिए। इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ भी अगर आप एक इंस्टीट्यूशन में काम कर रहे हैं तो दूसरे इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ भी अगर बोलना है तो एक मर्यादा के अंदर ही बोलिए। आज इतना ज़्यादा बिलो द बेल्ट गिर के अटैक हो रहे हैं, एक दूसरे की आलोचना हो रही है, जितने तरह के एडजेक्टिव्स हो सकते हैं वो इस्तेमाल हो रहे हैं, और उसके बाद लोग खुश होते हैं कि हमने तो उनको नीचा दिखा दिया। मेरा मानना है कि आप इंडिविजुअल को तो जो नीचा दिखा रहे हैं वो तो क्षणिक है, आप पूरे उस व्यवसाय को, उस प्रोफेशन को, उसकी इंटीग्रिटी और क्रेडिबिलिटी को आप ख़त्म कर रहे हैं। और जब इंटीग्रिटी और क्रेडिबिलिटी ही नहीं रहेगी तो चाहे आप सत्ता के जिस भी पाले में खड़े होके उस व्यक्ति या उस संस्थान की आलोचना कर रहे हैं, फिर आपकी भी बात पर कोई भरोसा नहीं करेगा, क्योंकि आप भी तो उसी प्रोफेशन, उसी सिस्टम के हिस्सा हैं। तो आलोचना करने के समय इस बात का जरूर ध्यान रखना चाहिए कि क्या आप अपनी भाषा से, अपनी शैली से उस व्यक्ति का नुकसान कर रहे हैं कि उस संस्था का नुकसान कर रहे हैं। इंस्टीट्यूशंस को बनाने में दशकों लग जाता है, शताब्दी लग जाती है, तब कोई इंस्टीट्यूशन बनता है। लेकिन अगर आप उन इंस्टीट्यूशंस को ख़त्म कर देंगे तो फिर न तो समाज बचेगा, न ह्यूमैनिटी बचेगी और न देश बचेगा। तो नेशन फर्स्ट और कंट्री फर्स्ट का नारा फिर आप कब देंगे जब देश ही नहीं बचेगा? जब अखंड भारत खंड खंड भारत में हो जाएगा तब नेशन फर्स्ट की थ्योरी कहाँ जाएगी? मुझे लगता है मेरा समय हो गया, मैं अपनी बात यहीं ख़त्म करता हूँ। और एक बार फिर आप सबको धन्यवाद देता हूँ कि आप लोगों ने मेरी बात सुनी, और आदरणीय संतोष जी, विनोद भाई और अजय का विशेष रूप से आभारी हूँ कि इन लोगों ने भी संजोग से मौके पर उपस्थित होकर मेरी बात को सुना। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.